Welcome students, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। बात कर रहे हैं यहाँ पे magadh university के सेशन 18-21 के और सेशन 19-22 की। दोस्तों एग्जाम आपका बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे पूछ रहे हैं कि exam subjective होगा या ऑब्जेक्टिव। दोस्तों यहाँ पे सारे के सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर करने वाले हैं आपके सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव एग्जाम के बारे में। उसके बाद दोस्तों वैसे आपका एग्जाम जो है वो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव होने वाला है और ऑब्जेक्टिव भी किस तरीके से होने वाला है पूरा प्रोसेस आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में। देखिए कितने नंबर का क्या आने वाला है और किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं, सारा कुछ यहाँ पे इस वीडियो में हम हम लोग डिटेल से बात करने वाले हैं। बात करने वाले हैं एडमिट कार्ड के बारे में, बात करने वाले हैं परीक्षा रूटीन के बारे में। इसलिए जो भी छात्र, आप लोगों को बता दें दोस्तों, जो भी छात्र यहाँ पे सत्र 18, 21 और 19, 22 के हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अभी तक यूट्यूब पर ऐसा वीडियो किसी ने नहीं यहाँ पर डाला गया है, क्योंकि यहाँ पर लोगों को जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है मैंने देखा है कि उसको पढ़ने तक में यहाँ पे दिक्कत आ रही है लोगों को, जो यूट्यूब वीडियो बना रहे हैं उन्हें पढ़ने तक में दिक्कत आ रही है, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन को पढ़ नहीं पा रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे Explain करने वाले magadh university द्वारा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है OMR शीट वाला, दोस्तों उसको यहाँ पे फुल डिटेल में समझेंगे कि क्या बताया गया है उसमें। उसके बाद एडमिट कार्ड के बारे में जो भी आपके डाउट्स हैं वो पूरा यहाँ पे क्लियर करने वाले हैं, आपके सेंटर्स के बारे में बात करने वाले हैं और भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं उसके बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। मगर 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 यहाँ पे उससे पहले दोस्तों अगर आपको हमारे इस चैनल के बारे में अभी तक नहीं पता था तो दोस्तों अभी तक कहाँ थे आप? magadh university से जुड़ा हुआ सारा का सारा अपडेट हमारे इस चैनल पे सबसे पहले डाला जाता है। हमारे चैनल पे सबसे पहले सारा का सारा अपडेट डाला जाता है। हमारे इस चैनल पे सबसे पहले एग्जामिनेशन प्रोग्राम भी पूरे यूट्यूब पे सबसे पहले हमारे इस चैनल पे डाला गया था। तो दोस्तों अभी तक अगर नहीं जुड़े हुए हो तो हमारे इस चैनल के नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है उसे दबा दो और बगल में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दो ताकि आने वाला कोई भी अपडेट आपसे कभी भी मिस ना हो। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को यहाँ पे पता चल ही गया होगा कि आपका जो एग्ज़ाम है वो OMR शीट यानी कि ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होने वाला है। आप लोगों को नहीं पता है तो आपको दोबारा बता दूं, आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो ऑब्जेक्टिव होने वाला है। हालांकि बात यहाँ पे करने वाले हैं model paper, question paper, sample paper के बारे में जो कि अवेलेबल है, जिसके कारण जिसे कि आप लोग देख सकते हैं कि परीक्षा का पैटर्न क्या है। हालांकि मार्केट में बहुत हर चीज़ का यहाँ पर अब अवेलेबल हो गया है, धीरे धीरे आप जाके बाज़ार से खरीद सकते हैं, उसको रिवाइज कर सकते हैं। एक तारीख से आप लोग का अठारह इक्कीस का एग्ज़ाम शुरू है, चार तारीख से आप लोग का उन्नीस बाईस से एग्ज़ाम शुरू है। हालांकि आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं, अभी भी कोई सा भी मॉडल पेपर पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि समय ज़्यादा यहाँ पे नहीं बचा है। दोस्तों अब ज़्यादा देर ना करते हुए OMR शीट को Explain करते हैं कि किस तरह से आपके मार्क्स, आपके जो किस तरह से मार्क्स बटे हुए हैं और किस तरह के जो क्वेश्चंस हैं वो आपके एग्ज़ाम में आने वाले हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ पे सामने देख सकते हैं magadh university के ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये, और यहाँ पे बताया जा रहा है साफ-साफ कि आपका जो Question पेपर होगा OMR बेस्ड होगा। OMR based Question paper, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने पहले भी OMR based Question paper पे काम किया हुआ है पहले भी। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे करना कुछ नहीं होता है, जो Question होता है उसके चार ऑप्शंस होते हैं, जो राइट ऑप्शन होता है वहाँ पे आपको बस पेंसिल या पेन से जिससे भी आपको अलाउड हो उससे डार्क करना होता है, वही आपका आंसर यहाँ पे माना जाता है। दोस्तों आप लोगों को इसको पढ़ के पूरा Explain करने वाला हूं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज़ यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा। आपका पूरा जो 100 नंबर का Question होगा वो किस तरह से बांटा हुआ रहेगा, यहाँ पे किस तरह से, हालांकि 70 नंबर का होगा, प्रैक्टिकल के भी मार्क्स आने वाले हैं, तो वो किस तरह से बांटे हुए रहेंगे आपके 70 नंबर। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ऊपर फर्स्ट पे ही लिखा हुआ है कि OMR based Question, ऊपर सबसे पहले देख सकते हैं magadh university बोध गया का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये, और साफ साफ बताया जा रहा है कि OMR based Question paper shall be prepared, there will be no delay in evaluation and pending results। यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो OMR based Question paper से होने वाला है, और यहाँ पे जो रिजल्ट आने वाला, जो रिजल्ट आएगा इसके बाद उसमें भी कोई देरी नहीं होने वाली है, क्योंकि आपका जो रिजल्ट पेंडिंग जो रिजल्ट हो जाता है हर साल, यहाँ पे पेंडिंग रिजल्ट इस बार कभी नहीं होने वाला है, किसी भी कीमत पे नहीं। आपका जो रिजल्ट, आपका जब एग्ज़ाम देंगे आप तो उसके कुछ दिनों बाद ही आपका रिजल्ट आपको बता दिया, आपको पता चल जाएगा। उसके बाद रिजल्ट आप लोग अपने कॉलेजेस में जाके ले सकते हैं। बात कर लेते हैं और ये सब हो क्यों रहा है, तो ये सब कोविड नाइन्टीन के एडवर्सिटी जो इसका महामारी आया है इसके कारण से ये सब हो रहा है। बाकी मेन चीज़ पे नीचे बात कर लेते हैं, जो आपका जो प्रिपरेशन Question पेपर का है वो किस तरह से आने वाला है, आपका जो एग्जाम का जो Question आने वाला है वो किस तरह से आने वाला है। दोस्तों आपको बता दें तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि in OMR based Question paper multiple choice Question shall be use ask for convenience of student. यहाँ पे आपको आपके आसानी के लिए बताया जा रहा है कि किस तरह से आप लोग का यहाँ पे Question पेपर आने वाला है। फर्स्ट पॉइंट अगर हम पढ़ें तो आपको यहाँ पे साफ-साफ देखने के लिए मिलेगा ये वाला Question कि simple Question, simple multiple choice questions, यहाँ पे 40 क्वेश्चंस आने वाले हैं। सत-, यहाँ पे 70 में से 40 Question बहुत ही सिंपल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आने वाले हैं, जिसमें कि बहुत ही ज़्यादा, अ, यहाँ पे आसान आपको पड़ने वाला है। बिल्कुल 40 नंबर का सिंपल मल्टीपल चॉइस Question. उसके बाद आपका सीक्वेंस टाइप दस, दस क्वेश्चंस आएगा। 10 Question यहाँ पे चालीस मल्टी, अ, 40 सिंपल मल्टीपल चॉइस Question के बाद 10 Question सीक्वेंस टाइप आएगा। देखिए यहाँ पे जिस जिस अगर 40 Question ज़्यादा हैं तो जो चीज़ ज़्यादा है वो चीज़ उतनी हार्ड नहीं आएगी, और जो चीज़ हार्ड नहीं आती वो ज़्यादा नंबर की भी नहीं होती, और जो ज़्यादा, अ, हार्ड होती है वो ज़्यादा नंबर की भी होती है। तो दोस्तों यहाँ पे जो नीचे के तीन चीज़ें हैं, जैसे सीक्वेंसिंग टाइप, यानी कि ये 10 Question आने वाले हैं और 10 Question जो सीक्वेंस टाइप है ये लगातार 10 क्वेश्चंस रहेंगे और ये भी उतना ज़्यादा हार्ड नहीं रहेंगे, हालांकि ये सिंपल मल्टीपल चॉइस Question से थोड़े ज़्यादा हार्ड रहेंगे।
सीक्वेंस टाइप Question के जस्ट नीचे आपका असर्शन रीजनिंग टाइप आएगा Question. Assertion reasoning type questions का यहाँ पे सारा साफ साफ मतलब होता है कि एक statement that says you strongly believe that something is true, यानी कि आप लोग का ऐसा Question, आप लोग के सामने एक Question सामने लिखा हुआ रहेगा और आप लोग को वो Question कंफ्यूज करेगा कि जैसे कि अगर कोई चीज़ है, कोई प्रोसेस लिखा हुआ है कि इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, तो वो प्रोसेस जो है और नीचे चार नाम लिखे हुए रहेंगे आपके सामने, और वो जो प्रोसेस है वो चार नाम आपको कंफ्यूज करेगा कि ऊपर जो Question है इनमें से चारों को क्या बोलते हैं। ये असर्शन रीजनिंग Question है, ये कंफ्यूज करेगा आपको। ये जो पाँच नंबर का Question है ये कंफ्यूज करने वाला है। जैसे कि आप लोग को पता है सब्जेक्टिव एग्जाम हो नहीं रहा, आप लोग पेन से तो कुछ, अ, लिखने नहीं वाले, कोई अगर मैथ का है तो सवाल नहीं बनाने वाला, अगर फिजिक्स का है तो कोई न्यूमेरिकल्स नहीं आने वाले, अगर, अ, और कुछ है तो यहाँ पे कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ पे आपको दिमाग ही लगाना है। ये जो OMR शीट है यहाँ पे आपको सिर्फ दिमाग लगाना है। यहाँ पे असर्शन रीजनिंग टाइप में आपको यहाँ पे बस सोचना है कि कोई ऊपर से, अ, कोई Question है जिसमें कि कुछ प्रोसेस बताया हुआ है, वो प्रोसेस किस चीज़ का है, नीचे चार आपके पास ऑप्शंस होंगे और उसको आपको यहाँ पे Explain करना होगा कि ये जो है ये किस तरह से यहाँ पे बताया गया है। इसके जस्ट बाद यहाँ पे देख लेते हैं जो नेक्स्ट है जस्ट वो मैचिंग है। यहाँ पे मैचिंग सीक्वेंस टाइप हो गया, असर्शन रीजनिंग टाइप हो गया, मैचिंग। दस, इनमें से दस क्वेश्चंस आपको मैचिंग, सत्तर में से ये दस क्वेश्चंस आपको मैचिंग के भी मिलेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा, ये उतने ज़्यादा इजी तो नहीं होंगे लेकिन असर्शन रीजनिंग टाइप से इजी क्वेश्चंस होंगे। यहाँ पे ये जो असर्शन रीजनिंग टाइप से ये इजी क्वेश्चंस माने जाते हैं, असर्शन रीजनिंग टाइप से जो मैचिंग क्वेश्चंस होते हैं ये इजी क्वेश्चंस माने जाते हैं असर्शन रीजनिंग। नेक्स्ट पे आते हैं अगर पैराफ्रेजिंग क्वेश्चंस, ये जो सबसे लास्ट वाला Question है ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे आपको चैलेंज देता है। देखिए पैराफ्रेजिंग क्या होता है, पैराफ्रेजिंग जो सबसे लास्ट में क्वेश्चंस आपको पाँच क्वेश्चंस रहने वाले हैं पैराफ्रेजिंग के, ये जो पाँच क्वेश्चंस होंगे ये सबसे ज़्यादा आपको चैलेंज देने वाले हैं। दोस्तों देखिए बहुत सारे यहाँ पे, अम, ऐसे भी जगह हैं जहाँ पे कि आप लोग बहुत ज़्यादा अगर इधर उधर ताक झाँक भी कर लेते हैं तो भी आप लोग यहाँ पे हो सकता है कि गलत यहाँ पे अनुमान लगाएँ। चार ऑप्शंस होते हैं आपके पास और फिर भी आप लोग हो सकता है गलत अनुमान लगाएँ, तो पैराफ्रेजिंग आपको बता दें कि पैराफ्रेजिंग होता क्या है। देखिए पैराफ्रेजिंग होता है कि to express something again using different words, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ लिखी रहेगी जो कि आपको पता होगा, पहले से आपने किताब में पढ़ी होगी, लेकिन वो अलग शब्दों में लिखी हुई रहेगी, लिखी वही चीज़ रहेगी लेकिन कुछ अलग शब्दों में, ये आपके दिमाग को कंफ्यूज करने के लिए पैराफ्रेजिंग, यानी कि कोई सेम चीज़ है, जैसे कि अगर, अ, हमें साफ, अगर बोतल में पानी पीते हैं तो आपके सामने सीधा बोतल नहीं लिखा हुआ रहेगा, आपके सामने लिखा रहेगा वो कि वो कि वो क्या चीज़ होती है कि बोतल जो कि जिसमें कि पानी भर के हम लोग पी सकते हैं। देखिए ये कुछ चीज़ें जो कि घुमा के लिखी हुई रहेंगी और, और लिखना आपको सही आंसर वही है जो कि आपने बुक में पढ़ा हुआ है या फिर जो आपने किताब में बनाया हुआ है, सही आंसर वही लिखना है। हालाँकि पानी तो और भी बर्तनों में पिया जा सकता है, लेकिन आपके सामने ये सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया गया है, लेकिन दोस्तों पैराफ्रेजिंग मतलब होता है चीज़ों को घुमा के आंसर देना। तो देखिए दोस्तों, हालांकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ये जो OMR शीट पे आपका क्वेश्चंस होने वाले हैं, ये आसान तो होने वाले हैं, ये बात तो कंफर्म है, आसान तो होने वाले हैं, बट यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा चैलेंज आपके सामने आने वाला है। तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान से रहिए और इसको समझ लीजिए कि किस तरह से आप लोग का, हालांकि आप लोग और भी ज़्यादा यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं सैम्पल पेपर या फिर मॉडल पेपर को लेके, और भी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस और भी ज़्यादा मजबूत और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से हो सकती है अगर आपके पास थोड़ा सा समय बचा हुआ है। मॉडल पेपर जो भी आपको मार्केट में उपलब्ध मिल रहा है, बहुत सारे छात्र बोल रहे हैं कि अलग-अलग ब्रांड का नाम ले रहे हैं, जैसे कि कोई बोल रहा है कि सर हमारे किसी जो सैम्पल पेपर, जो मॉडल पेपर लिया उस पर किसी दूसरे यूनिवर्सिटी का नाम लिखा हुआ है या फिर और हमारी यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लिखा हुआ है। तो दोस्तों आपको अभी जो मिल रहा है, हालांकि आप लोगों को पता है कि आप लोगों ने जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया हुआ है, magadh university में, ये कभी भी कोई भी काम यहाँ पे टाइम पे नहीं कर पा रहा है। हालांकि छात्रों का भी ग्रेजुएशन भी यहाँ पे चार-चार साल से ज़्यादा यहाँ पे समय ले लेता है, लेकिन अब लोग, अब हम अगर आप लोग आ चुके हैं इसमें तो आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पे बर्दाश्त करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए आप लोग को जो यहाँ पे बुक अवेलेबल मिल रहा है, जो सैम्पल पेपर आपको अवेलेबल मिल रहा है उसको ले लीजिए, समय ज़्यादा नहीं बचा हुआ है, और उसको पढ़िए। अगर पैटर्न सेम है, OMR शीट ऑब्जेक्टिव चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही हैं, पैटर्न सेम मिलेगा, तो आप लोग उसको रीड करना यहाँ पे सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी बनाइए और यहाँ पे जो भी आपका एक हफ्ता समय बचा हुआ है उसको यूज़ करिए। बात अगर करें यहाँ पे एडमिट कार्ड के बारे में, तो दोस्तों आप लोग का एडमिट कार्ड जो है वो जारी हो चुका है। आ, यहाँ पे बहुत सारे part 1 के स्टूडेंट्स बोल रहे हैं, देखिए 18-21 का तो यहाँ पे जारी हो चुका है, लेकिन part 1 के स्टूडेंट्स बोल रहे हैं दोस्तों आप लोग उसके लिए आप लोग को लिंक अवेलेबल हमारे इस वीडियो के कमेंट्स, हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल मिलेगा कि आप लोग डायरेक्ट जाके चेक कर सकते हैं। सब लोग यहाँ पे छात्रों को प्रॉब्लम आ रही थी नो रिकॉर्ड फाउंड, लेकिन अभी आप अगर जाके चेक करते हैं तो आपको सीधे जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल साफ-साफ यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी। आप लोग डायरेक्ट अपना जो कोर्स है उसको लिखिए, अपना नाम लिखिए और अपने फादर्स का नेम लिखिए और आपको आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम आती है तो दोस्तों क्या प्रॉब्लम आती है हमें ज़रूर बताइए। देखिए हमने एक टेलीग्राम का ग्रुप भी बना रखा है हमारे, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ पे कि हज़ारों छात्र आपस में एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। और आप लोग को अभी तक नहीं पता है तो हमारे उस चैनल से, हमारे जो टेलीग्राम का ग्रुप है उससे ज्वाइन होइए और, अ, आपको अगर किसी भी टाइप की मदद चाहिए तो वहाँ पे आप मदद ले सकते हैं। अगर आपको एडमिट कार्ड में कोई प्रॉब्लम है, अगर आपको यहाँ अपना जो डेट है, एग्जामिनेशन का डेट है, सब्सिडरी एग्जामिनेशन कंपोजिशन का, तो वहाँ पे छात्र आपकी आपस में खूब मदद कर रहे हैं, तो आपकी भी वहाँ पे मदद ज़रूर की जाएगी। तो दोस्तों लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, जाके उस टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन ज़रूर होइए और आपकी भी यहाँ पे मदद की जाएगी और साथ में मदद भी की जाएगी और साथ में सारे अपडेट्स वहाँ पे भी डाले जाते हैं जो कि आपको सबसे पहले दिए जाएंगे।
दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं, अगर आपने वैक्सीनेशन अभी तक नहीं लगवाया है तो वैक्सीनेशन भी देखिए, अगर आपने अभी तक नहीं लगवाया तो फर्स्ट डोज आप लोग लगवा सकते हैं, वरना देखिए को, कोई ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, बट वहाँ पे हो सकता है देखा जाए, अभी तक नहीं पता है क्योंकि फर्स्ट एग्ज़ाम कंडक्ट किया जा रहा है इसके कोरोना के बाद फर्स्ट एग्ज़ाम इस तरह से कंडक्ट किया जा रहा है, हो सकता है आप लोग का देखा जा सकता है। इसलिए अगर आपने लगवा लिया है तो बहुत ही अच्छी बात है, आपके पास अगर सर्टिफिकेट है वैक्सीनेशन का तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना फर्स्ट डोज आप लोग जाके ले सकते हैं और अपना जो एक तरह से सेफ साइड आप लोग रह सकते हैं, आप लोग उससे भी बचने का प्रयास यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास कोई सवाल है अभी भी जिससे कि जो कि आप लोग सोच रहे हैं, जो कि आप लोग पूछना चाहते हैं, तो ज़रूर पूछिए हमारे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में, आपको आपको आपका जवाब भी ज़रूर दिया जाएगा। और देखिए दोस्तों, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि कोई भी छात्र अगर कंफ्यूज हो कि किस तरह के एग्ज़ाम्स में किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो उसको इस वीडियो को देख के बहुत ज़्यादा यहाँ पे हेल्प मिलेगी। इसलिए इस वीडियो को अगर आप किसी भी इस तरह के व्हाट्सएप ग्रुप, किसी भी तरह के टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हुए हैं जहाँ के जहाँ पे कि magadh university के स्टूडेंट्स हैं, तो वहाँ पे इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और आपको भी कोई Question है तो आप भी ज़रूर पूछें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं दोस्तों, और आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी ज़रूर कर दें। और दोस्तों हमारे इस चैनल पे magadh university से रिलेटेड सारे के सारे अपडेट्स आते रहते हैं, इसलिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाला कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे magadh university कोई भी नेक्स्ट अपडेट जारी करता है उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।